हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं Sara Gupta स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने YouTube channel Sara home science education में। आज का आज से हम लोग गृह विज्ञान Home science का फर्स्ट पार्ट मैनेजमेंट, जो home management है उसको स्टार्ट करते हैं। उसमें आज पहला टॉपिक पढ़ेंगे, home management का पहला टॉपिक भी होम home management ही है। इसके स्टेप के बारे में जानेंगे हम। इसके तीन स्टेप हैं, आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन। आयोजन क्या है उसके प्रकार के बारे में जानेंगे। इसके तीनों जो आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन है ये क्या होता है और इसके स्टेप के बारे में भी हम जानेंगे, इसके प्रकार के बारे में जानेंगे। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक, home management किसे कहते हैं। पहले हम ये जानेंगे कि home management किसे कहते हैं। सीमित से सीमित, कम से कम साधनों को इस तरह से कुशलतापूर्वक इस तरह से यूज करना, इस तरह से व्यवस्थित किया जाए कि जो हमारा लक्ष्य है, जो हमारे जीवन का उद्देश्य है और जो हमारे पारिवारिक जीवन का उद्देश्य है, उसकी दोनों की प्राप्ति हो जाए। कम से कम सीमित साधनों का कुशलतापूर्वक इस तरह से प्रयोग किया जाए और उसे व्यवस्थित किया जाए कि हमारे जो गोल हैं, हमारे जो लक्ष्य हैं, हम उसको प्राप्त कर लें। यही होता है home management. अब मैनेजमेंट का काम हर जगह होता है, आप सब लोग जानते हैं। मैनेजमेंट को hindi में व्यवस्थापन कहते हैं या व्यवस्थित करना कहते हैं। अब मैनेजमेंट का काम हर जगह होता है, चाहे वो घर हो, स्कूल, कॉलेज, कोई बिजनेस हो, कोई कंपनी हो, हर जगह मैनेजमेंट किया जाता है। अब हम आ जाते हैं कि मैनेजमेंट की क्या विशेषताएं हैं, home management की विशेषता क्या है, इसके बारे में जानेंगे। अब हम जानेंगे home management की क्या-क्या विशेषताएं हैं, इसके गुण क्या-क्या हैं। Home management को क्या कहा गया? Home management को एक सतत प्रक्रिया कहा गया है। Home management को एक सतत प्रक्रिया कहा गया है। सतत प्रक्रिया क्यों कहा गया है home management को, हम इसके बारे में बात करते हैं कि इसे सतत प्रक्रिया क्यों कहा गया है। जो home management का जो स्टेप है, जो चरण है, वो आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन है। आयोजन, नियंत्रण, मूल्यांकन। फिर क्या मिलता है हमें? उद्देश्य। Home management को सतत प्रक्रिया इसीलिए कहा गया है क्योंकि यह लगातार बिना थके, बिना आराम किए ही अपना काम करता रहता है, लगातार काम करता रहता है। जैसे पहले हम कोई आयोजन, कोई चीज़ का प्लान करते हैं, फिर नियंत्रण करते हैं, मूल्यांकन करते हैं, हमें अपने उद्देश्यों की प्राप्ति होती है।
ये लगातार चल रहा है, कहीं भी रुका नहीं है। पहले हम आयोजन करेंगे, फिर नियंत्रण, फिर मूल्यांकन, हमारे उद्देश्यों की प्राप्ति होगी। फिर हम प्लान बनाएंगे, फिर नियंत्रण करेंगे, फिर मूल्यांकन, फिर हमारे उद्देश्यों की प्राप्ति कर होती है। इसलिए इसे सतत प्रक्रिया कहा गया। home management को सतत प्रक्रिया इसलिए कहा गया है कि यह बिना रुके, बिना थके लगातार काम को करता रहता है। हमारा हम एक उद्देश्य बनाते हैं कि हम एक चीज़ का प्लान करते हैं कि हमें यहाँ तक पहुँचना है इस प्लान के द्वारा, तो हम पहले प्लान करते हैं, फिर उसका नियंत्रण करते हैं, फिर आयोजन करते हैं, फिर मूल्यांकन करते हैं, उससे हमें उद्देश्य की प्राप्ति होती है। फिर हम प्लान बनाते हैं, फिर नियंत्रण करते हैं, फिर मूल्यांकन करते हैं, फिर हमारे उद्देश्यों की प्राप्ति होती है। मतलब कि लगातार काम करते रहते हैं हम, और इसलिए इसे सतत प्रक्रिया कहा गया। अब यहीं पर एक वैज्ञानिक का नाम, एक रिसर्चर का नाम आता है जिनका नाम है लिचफील्ड। लिचफील्ड ने home management को एक्शन ऑफ साइकिल कहा है। क्या कहा है? लिचफील्ड ने home management को एक्शन ऑफ साइकिल कहा है। अब एक्शन ऑफ साइकिल क्यों कहा है उन्होंने, इसके बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले ये जान लेते हैं कि लिचफील्ड महोदय ने home management को एक एक्शन ऑफ साइकिल कहा है। लिचफील्ड, लिचफील्ड ने क्या कहा है? Action of cycle, action of cycle, क्रियाओं का चक्र। ये क्वेश्चन में भी पूछा गया कि होम, home management को लिचफील्ड ने क्या कहा है, तो home management को लिचफील्ड ने एक्शन ऑफ साइकिल कहा है या क्रियाओं का चक्र कहा है। क्रियाओं का चक्र इन्होंने क्यों कहा है, इसको भी हम इसी पे, इसी बेस पर यह भी आधारित है कि पहले हम आयोजन बनाते हैं, फिर नियंत्रण करते हैं, फिर मूल्यांकन करते हैं, हमें अपना उद्देश्य प्राप्त होता है। फिर आयोजन करते हैं, नियंत्रण करते हैं, मूल्यांकन करते हैं, हमारा उद्देश्य प्राप्त होता है। ये, ये एक साइकिल की तरह ऐसे गोल गोल राउंड राउंड घूम रहा है, कहीं भी रुका नहीं है। इसलिए इसको क्या कहा है इन्होंने, लिचफील्ड महोदय ने, इसलिए home management को एक्शन ऑफ साइकिल कहा है या क्रियाओं का चक्र कहा है। अब आ जाते हैं हम, यह एक मानसिक प्रक्रिया है। home management को एक मानसिक प्रक्रिया कहा गया है। अब हम इसको देखते हैं कि मानसिक प्रक्रिया क्यों कहा गया home management को। हम सभी जानते हैं कि हम कोई मैनेजमेंट का काम कर रहे हैं और कहीं भी कर रहे हैं, चाहे वो घर हो चाहे वो कहीं भी हो, अगर हम मैनेजमेंट का काम कर रहे हैं तो वहाँ पे हमारा मेंटल एफर्ट लगता है, मानसिक प्रयास लगता है, और जहाँ पर मानसिक प्रयास लगता है उसको हम मानसिक प्रक्रिया कहते हैं। इसलिए home management को भी मानसिक प्रक्रिया कहा गया है। यहाँ तक समझ में आ गया? तो चलो अब आगे पढ़ते हैं कि home management को कला क्यों कहा गया है।
हमें कला के द्वारा किसी भी काम में निपुणता मिलती है, इसलिए इसको कला कहा गया है। अब विज्ञान क्यों कहा गया है? home management को विज्ञान भी कहा गया है। हम सब जानते हैं कि विज्ञान उसी को कहते हैं जो कोई भी काम हो क्रमबद्ध, तर्कपूर्ण और व्यवस्थित ढंग से किया जाता है, उसी को विज्ञान कहते हैं। तो इसमें भी आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन क्रमबद्ध, व्यवस्थित और तर्कपूर्ण तरीके से ही लगाया गया या किया गया है, इसलिए इसको भी विज्ञान कहते हैं। ऐसा नहीं हो सकता इसमें कि पहले हम नियंत्रण कर लें, मूल्यांकन कर लें, फिर आयोजन बनाएं, तब हमें उद्देश्य की प्राप्ति होगी, ऐसा नहीं होगा। इसमें भी एक सीक्वेंस से काम करना पड़ता है, पहले प्लान करना पड़ता है, फिर नियंत्रण, फिर फिर मूल्यांकन करना पड़ता है, फिर हमारे उद्देश्य की प्राप्ति होती है, इसलिए इसको विज्ञान कहा गया है। इसीलिए home management को भी एक विज्ञान कहा गया है। अब इसे अनुभव क्यों कहा गया है? home management को एक अनुभव कहा गया है। अनुभव के द्वारा ही हम काम में परफेक्ट होते हैं। जैसे मान लो कि जब हम कोई भी काम स्टार्ट करते हैं तो उसमें हम बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं रहते हैं, वो काम हमसे गलत भी हो सकता है, लेकिन काम को करते करते हम उसमें निपुण हो जाते हैं। एक दिन ऐसा आ जाता है कि उस काम में हमसे गलती नहीं होती है। तो इसीलिए जो मैनेजमेंट है, जो home management है, इसे एक अनुभव कहा गया है। अनुभव के द्वारा कार्य में हम निपुण होते हैं, कार्य में परफेक्ट होते हैं। यहाँ तक सबको समझ में आ गया कि home management की विशेषताएँ क्या है। तो home management एक सतत प्रक्रिया है, एक मानसिक प्रक्रिया है, एक कला है, एक विज्ञान है और एक अनुभव है। लिचफील्ड ने इसे एक्शन ऑफ साइकिल कहा है या क्रियाओं का जाल कहा है या क्रियाओं का चक्र भी कह सकते हैं। यहाँ पे एक रिसर्चर का नाम और आता है, एक वैज्ञानिक का नाम और आता है, जिन्हें कहा गया है पी देवदास। पी देवदास ने home management को बांध या डैम कहा है। अब उन्होंने बांध या डैम क्यों कहा है, हम इसके बारे में देख लेते हैं। पी देवदास महोदय ने home management को एक डैम कहा है, एक बांध कहा है। इन्होंने ये बताया है कि जिस तरह से किसान बारिश का पानी इकट्ठा कर लेते हैं, उसके बाद जब बारिश नहीं होती है, जब उनको पानी की ज़रूरत पड़ती है उनके फसल के लिए, तो वो पानी ले जाकर अपनी ज़रूरतों की पूर्ति करते हैं। उसी तरह से पी देवदास महोदय ने home management में कहा है कि गृहिणी, जो घर की गृहिणी होती है, उसके पास मानवीय संसाधन और अमानवीय संसाधन रूपी बारिश होती है। मतलब कि घर में मानवीय संसाधन और अमानवीय संसाधन मौजूद रहते हैं और जिसका प्रयोग कर, जिसका यूज कर एक गृहिणी अपने लक्ष्य की प्राप्ति करती है। अब लक्ष्य की प्राप्ति करने से यहाँ पे क्या मतलब है? लक्ष्य की प्राप्ति करने से मतलब है कि जीवन स्तर को, अपने पारिवारिक जीवन स्तर को ऊपर उठाती है, ऊंचा बनाती है और शैक्षिक एजुकेशन को ऊंचा बनाती है। सबका पारिवारिक जीवन स्तर बहुत अच्छा रहता है, सबके स्वास्थ्य भी अच्छे रहते हैं। अब हम यहाँ पे जानते हैं कि मानवीय संसाधन और अमानवीय संसाधन कौन से होते हैं कि जिसको यूज कर गृहिणी अपने लक्ष्य की प्राप्ति करती है। मानवीय संसाधन, मानवीय संसाधन, बुद्धि, विवेक, ज्ञान, वैभव, वैभव नहीं होगा, ज्ञान, कुशलता, बोलने का तरीका, तरीका, समय। अमानवीय संसाधन, अमानवीय संसाधन क्या होते हैं? धन, पेन, बेड आदि होते हैं। मानवीय संसाधन, हम जानते हैं कि मानवीय संसाधन क्या होते हैं। मानवीय संसाधन बुद्धि, विवेक, ज्ञान, बोलने का कौशल और टाइम, ये क्या है? मानवीय संसाधन। मानवीय संसाधन एक इंसान के अंदर निहित होते हैं। एक इंसान की इंटरनल जो क्वालिटी होती है उसी को क्या कहा गया है? मानवीय संसाधन कहा गया। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है कि यहाँ पे एक चीज़ को और ऐड कर दिया गया है जिसे क्या कहा गया है? समय या टाइम। टाइम को भी मानवीय संसाधन में ऐड किया गया है, इससे बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। और मानवीय संसाधन उन उन संसाधनों को कहते हैं जो एक इंसान के अंदर निहित होती है, इंटरनल क्वालिटी जो होती है उसकी वही होती है मानवीय संसाधन। अब आ जाते हैं अमानवीय संसाधन क्या होते हैं। अमानवीय संसाधन वे संसाधन होते हैं जिनका हम अपनी लाइफ में डेली यूज करते हैं, जैसे पेन, पेंसिल, घर, बेड, कुर्सी, ये सब क्या हुए हमारे मानवीय अमानवीय संसाधन हुए, इनका हम अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं। अब आप अब सबको समझ में आ गया होगा कि मानवीय संसाधन क्या होते हैं और अमानवीय संसाधन क्या होते हैं। मानवीय संसाधन और अमानवीय संसाधनों का प्रयोग कर ही एक गृहिणी अपने पारिवारिक लक्ष्यों की प्राप्ति करती है। यहाँ तक सबको समझ में आ गया? तो अब चलो हम एक स्टेप आगे बढ़ते हैं। इसके अब आ जाते हैं हम स्टेप के बारे में पढ़ेंगे कि इसके कितने चरण हैं। home management के तीन चरण हैं, मैंने पहले भी बता दिया आप लोगों को, आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन। अब हम देखते हैं इसके बारे में जानेंगे, आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन के बारे में। home management के जो मेन स्टेप है, जो मेन चरण है, वो तीन ही है, लेकिन इसमें कहीं कहीं चार भी देखने को मिला है, इसलिए हम चारों के बारे में पढ़ेंगे। अब हम पढ़ते हैं कि आयोजन, संगठन, नियंत्रण और मूल्यांकन, इसके चार स्टेप के बारे में हम देखेंगे, लेकिन इसके मेन तीन ही स्टेप है, आयोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन। पहले हम देखेंगे प्लानिंग, आयोजन क्या होता है, आयोजन में क्या किया जाता है पहले हम ये जानते हैं।
आयोजन में ये प्लान बनाया जाता है, प्लानिंग में ये प्लान बनाया जाता है कि हमें कौन सा काम करना है, कब करना है, किसके द्वारा करना है, कितना टाइम लगेगा इसमें और कहाँ करना है। ये सब का जो प्लान बनाया जाता है वो प्लानिंग में, वो आयोजन में किया जाता है। अब इसी को फॉलो करते करते जो प्लान बनाया है, जो जो प्लान कोई मैनेजर बनाया है या कोई हाउसवाइफ या गृहिणी बनाई है, उसी का वो फॉलो करते करते एक दिन अपने उद्देश्य को प्राप्त कर लेती है। इसमें ये क्या है, आयोजन क्या होता है, एक ब्लू प्रिंट होता है, ब्लू प्रिंट। और ये जो आयोजन में जो ये सब बनाया जाता है, इसी का इसी को फॉलो करते करते एक दिन जो गृहिणी है वो अपने उद्देश्य की प्राप्ति कर लेती है। आयोजन क्या है, आयोजन में क्या किया जाता है, तो कहाँ, कब, क्यों, कैसे, कितना टाइम लगेगा, ये निर्धारण किया जाता है। इसका एक ब्लू प्रिंट बनाया जाता है, इसलिए आयोजन को एक ब्लू प्रिंट भी कहा गया है। और इसको फॉलो करते करते इसका इसको करते करते एक दिन गृहिणी अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेती है। ये किया जाता है आयोजन में या प्लानिंग में। हम जानते हैं संगठन क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है, इसको हम इसके बाद जानेंगे। अभी आयोजन के भी चरण हैं, आयोजन के भी स्टेप हैं, उसको पढ़ लेंगे, फिर हम संगठन पे आएंगे, फिर नियंत्रण या कंट्रोलिंग पढ़ेंगे क्या होता है, फिर पढ़ेंगे मूल्यांकन या इवैल्यूएशन क्या होता है। तो हम पहले पढ़ते हैं, पहले पूरा आयोजन के बारे में, आयोजन का स्टेप ख़त्म कर देते हैं, फिर आते हैं संगठन पे। तो आयोजन के दो प्रकार होते हैं, एक होता है दीर्घकालीन आयोजन, एक होता है अल्पकालीन आयोजन। आयोजन भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है दीर्घकालीन, दीर्घकालीन, एक होता है अल्पकालीन। आयोजन क्या है, एक ब्लूप्रिंट है, इसमें यह निर्धारित किया जाता है कि कौन सा काम कब करना है, कहाँ करना है, कैसे करना है। आयोजन दो प्रकार के होते हैं, एक होता है दीर्घकालीन आयोजन, दूसरा है अल्पकालीन आयोजन। अब दीर्घकालीन आयोजन क्या है, हम इसको देखते हैं। दीर्घकालीन आयोजन वह आयोजन होता है जो बहुत लंबे टाइम के लिए किया जाता है, जो बहुत लंबे टाइम का प्लान बनाया जाता है, वही होता है दीर्घकालीन आयोजन। जैसे घर में जब बच्चा होता है तो उसकी जो हायर एजुकेशन है, हायर एजुकेशन करवाने के लिए उसके पेरेंट्स उसके पैदा होते ही उसके नाम से उसके एजुकेशन के लिए पैसे बचा के रखने लगते हैं। तो ये क्या हो गया, ये हो गया दीर्घकालीन या लॉन्ग टर्म प्लान हो गया ये। अल्पकालीन प्लान क्या होता है, अल्पकालीन प्लान वह प्लान होता है जो हम डेली करते हैं, जो एक दो घंटे या एक दिन में या दो दिन में ख़त्म हो जाता है, इसको हम डेली करते हैं। जैसे मार्केट जाना है, स्कूल जाना है, क्या मार्केट से कौन सी सब्जी लाना है, खाने में क्या बनाना है, ये सब क्या हुआ, अल्पकालीन प्लान हुआ, जो तुरंत ही ख़त्म हो जाते हैं, एक दो एक दो घंटे में ख़त्म हो जाते हैं या एक सप एक दो सप्ताह भी लग सकते हैं। इसमें ये होता है अल्पकालीन। इतना समझ में आ गया सबको कि आयोजन और आयोजन के प्रकार, ये तो सबके समझ में आ गया होगा। अब हम आ जाते हैं संगठन के बारे में, देखते हैं कि संगठन ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है।
अब हम पढ़ेंगे संगठन क्या होता है, इसके बारे में जानेंगे। संगठन दो शब्दों से मिलकर बना है, संघ और प्लस गठन। प्लस गठन, संघ का मतलब होता है एक साथ और गठन का मतलब है जुड़ना। एक साथ जुड़ना ही संगठन है। संगठन में क्या क्या हो सकता है? संगठन कोई व्यक्ति हो सकता है, कोई वस्तु हो सकता है, कोई कारक हो सकता है, कोई संस्था हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है। लेकिन ये कैसा होना चाहिए? ये कोई वस्तु, व्यक्ति, कारक या संस्था हो, लेकिन ये हमें अपने उद्देश्यों की प्राप्ति में मदद करे, वहाँ तक पहुँचाए, तो हम उसे संगठन कहते हैं। संगठन में कोई व्यक्ति, वस्तु, कारक या संस्था हो सकती है, लेकिन वे हम वो हमें अपने उद्देश्य तक प्राप्ति में वो हमारी मदद करे, उसे हम संगठन कहते हैं। लेकिन इसमें एक बात नोट करने की है कि इस संगठन में जितने भी जुड़े हुए होते हैं, जो भी चीज़ जुड़े हैं, वो एक दूसरे से प्रभावित होते हैं। अगर व्यक्ति के ऊपर कोई प्रॉब्लम आती है, मान लो व्यक्ति कार्य करना बंद कर दिया, तो वस्तु भी प्रभावित होगा, कारक भी प्रभावित होगा और संस्था भी प्रभावित होगी। फॉर एग्जाम्पल, इसके लिए सबसे बेस्ट एग्जाम्पल हमारी फैमिली होती है। हमारी फैमिली में अगर माँ को कुछ हो गया तो सब लोग परेशान हो जाएंगे। अगर माँ परेशान हो गई तो बच्चे भी, पापा भी, जितने फैमिली हैं घर में सारे लोग परेशान हो जाएंगे। तो क्या हुआ, एक दूसरे पर प्रभाव डाल रहे हैं, यहाँ भी एक दूसरे पर प्रभाव डाल रहे हैं। ऐसे ही है संगठन। संगठन में अगर एक कारक पर कुछ भी आ, कुछ भी प्रॉब्लम आती है, कुछ प्रभाव पड़ता है, वो कार्य करना बंद कर देता है, तो जितने भी कारक इससे जुड़े हुए हैं सारे प्रभावित होंगे। संगठन सबको समझ में आ गया। तो अब हम अब हम आएंगे कंट्रोलिंग क्या होता है या नियंत्रण क्या होता है, इसके बारे में पढ़ेंगे। अब अब हम देखते हैं कि कंट्रोलिंग क्या क्या है या नियंत्रण क्या होता है। नियंत्रण क्या होता है, एक प्रकार का बल है या एक प्रकार का यंत्र है। और इसे बल या यंत्र किसने कहा है, ग्रास एवं किंडल ने इसे यंत्र कहा है। अब यंत्र कैसे होता है ये इसको हम जानते हैं। कंट्रोलिंग में क्या किया जाता है, जो भी जो भी हम प्लान बनाए हैं, संगठन में जितने कारक हैं, जो प्लान बनाए हैं वो सब सही तरीके से कार्य करें, इसकी देखभाल करते हैं नियंत्रण में। नियंत्रण में क्या करते हैं, नियंत्रण में ये देखा जाता है कि जो हम प्लान बनाए हैं, जितने संगठन में जितने भी कारक हैं वो सही तरीके से कार्य कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, यही देखा जाता है नियंत्रण में। इसलिए इसे कंट्रोलिंग या बल या यंत्र कहा गया। और यंत्र किसने कहा है, ग्रास एवं किंडल ने। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि ग्रास एवं किंडल ने नियंत्रण को, कंट्रोलिंग को क्या कहा है, तो यंत्र कहा है। या यंत्र किसने कहा है, नियंत्रण को यंत्र किसने कहा है, तो ग्रास एवं किंडल ने कहा है। इसके भी चरण हैं, इसके चरण के बारे में भी हम जानते हैं कि इसके कितने चरण हैं। इसके तीन चरण हैं, नियंत्रण के तीन चरण हैं, नियंत्रण के तीन चरण हैं। पहला है बल देना, बल देना। दूसरा है समायोजन, नियंत्रण के तीन चरण हैं, बल देना, निरीक्षण और समायोजन। नियंत्रण के तीन स्टेप हैं, बल देना, निरीक्षण और समायोजन। बल देना में क्या होता है? बल देना मतलब फोर्स करना, फोर्स करना होता है, इसका अर्थ होता है फोर्स। लेकिन क्या होता है, फोर्स में किसी को ज़बरदस्ती काम कराया जाता है, लेकिन जो बल देना इसमें किसी को ज़बरदस्ती काम नहीं करवाया जाता है। इसमें क्या होता है कि किसी को उत्साहित किया जाता है, किसी को प्रेरित किया जाता है या मोटिवेट किया जाता है कार्य करने के लिए, इसी को कहते हैं बल देना। निरीक्षण क्या होता है, बीच बीच में देखा जाता है कि जो हम प्लान बनाए, जितने उसमें संगठन में जितने कारक हैं वो अच्छी तरीके से कार्य कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उसी का निरीक्षण किया जाता है। समायोजन क्या होता है, कार्य करते दौरान अगर कोई गलती हो गई हो तो उस गलती को एडजस्ट करना, वहाँ पे उसको उसको ये बताना कि इसको ऐसे नहीं इस तरीके से कार्य करोगे तो अगली बार गलती नहीं होगी। जिससे भी गलती हुई है उसको समझाना, ना कि उसे पीटने लगना, नहीं। समायोजन का मतलब ही होता है कि कार्य करते दौरान जो गलतियाँ हुई है उसको सुधारना या उसको एडजस्ट करना। ये हो गया नियंत्रण या कंट्रोलिंग। अब हम आ जाते हैं मूल्यांकन क्या होता है, मूल्यांकन के बारे में अब हम पढ़ेंगे। मूल्यांकन क्या होता है? मूल्यांकन का मतलब होता है मूल्य को आंकना। जो हम उद्देश्य बनाए, जो प्लान बनाए हैं वो कहाँ तक सफल हुआ है, इसको देखना, इसका मूल्यांकन करना। मान लो कि कोई प्लान बना बनाया गया है, वो प्लान पूरा हो गया, अब उसका जो रिज़ल्ट आया है उसका हम मूल्यांकन करेंगे। अगर रिज़ल्ट पॉजिटिव आ गया तब भी हम देखेंगे कि हम किस तरीके से कार्य किए थे, क्या-क्या हम अपनाए थे, उसमें कितने टाइम लगाए थे, ये देखेंगे। अगर प्लान जो है, अगर परिणाम निगेटिव आ गया है तो भी हम देखेंगे कि कहाँ हमें सुधार की ज़रूरत है, कहाँ हमने, कहाँ हमसे गलती हुई है, तो उसका सुधार करेंगे। मूल्यांकन का मतलब ही होता है मूल्य को आंकना, परिणाम जो आता है उसका आकलन करना, जो रिजल्ट आता है उसका आकलन करना। इसके लिए सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होगा रिजल्ट। जब हमारा एग्ज़ाम हो जाता है, जो परिणाम, जो रिजल्ट आता है वो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है इसका कि हम जितने दिन या एक साल मान लो या छः महीने मान लो, हम फॉर्म भर के पूरी मेहनत से पढ़ाई करते हैं, अगर पॉजिटिव आ गया तब तो समझ लो कि मेहनत सफल होगी, प्लान सफल हो गया, जितने घंटे हम पढ़े थे, जैसे हम प्लान बनाए थे, जैसे टाइम टेबल बनाए थे, सब कुछ सक्सेस हो गया। लेकिन अगर वहीं पे निगेटिव आ जाता है तो हम उसमें सुधार करने की कोशिश करते हैं कि हमसे कहाँ पे गलती हुई, हमने इतना मेहनत किया, कहीं तो गलती हुई होगी, उस गलती को हम सुधारते हैं। मूल्यांकन के स्तर भी है। मूल्यांकन के कितने स्टेप होते हैं? तीन स्टेप होते हैं। आयोजन का मूल्यांकन करना, क्रियान्वयन का मूल्यांकन करना और परिणाम का मूल्यांकन करना। आयोजन का मूल्यांकन करने से क्या मतलब है? आयोजन का मूल्यांकन करने से मतलब है कि जो हम प्लान बना रहे हैं, जब हम प्लान बनाते हैं तभी उसका मूल्यांकन कर लेते हैं कि हम ऐसा प्लान बनाएं ये हमारे फ्यूचर में कैसे क्या होगा, कैसा परिणाम आएगा। मान लो कि हमने टाइम टेबल बनाया है पढ़ने के लिए, कि हमें चार घंटे या छः घंटे डेली पढ़ने हैं दिन में और घर के काम भी करने हैं, बाहर का काम भी करना है। तो हम उसका आकलन करेंगे, उसका मूल्यांकन करेंगे कि हम जो टाइम टेबल बनाए हैं वो परफेक्ट है, वो उतना हम कर पाएँगे कि नहीं, कि कुछ एडजस्ट करने या कुछ निकालने की ज़रूरत है उसमें। तो प्लान का मूल्यांकन ही होता है आयोजन का मूल्यांकन। क्रियान्वयन का क्या मूल्यांकन है? क्रियान्वयन का मूल्यांकन का मतलब होता है जो हम काम कर रहे हैं उसका मूल्यांकन करते हैं। इसमें मान लो कि हम एक दिन पूरा, एक दिन में छः घंटे पढ़े हैं। फॉर एग्जांपल, इसके लिए सबसे बेस्ट एग्जांपल यही है कि मान लो एक दिन में हम छः घंटे पढ़े हैं और जब उसका मूल्यांकन करते हैं तो हम उसमें देखते हैं कि हमें कितना समझ में आया। मान लो अगर दो लेसन हम पढ़े हैं एक दिन में, तो जब उसका मूल्यांकन करते हैं कि हमें एक लेसन समझ में आया कि कुछ भी नहीं समझ में आया, हम दो लेसन तो पढ़ लिए हैं, उसका मूल्यांकन करने पे पता चलता है कि हमारे माइंड में कितना बैठा है। ये क्या हो गया, क्रियाओं का मूल्यांकन हो गया। परिणाम का क्या मूल्यांकन होता है? परिणाम का मूल्यांकन का मतलब होता है हमारा रिजल्ट आना। जब हमारा रिजल्ट आता है, पॉजिटिव आता है, तब भी हम देखते हैं कि क्या क्या अपनाए थे, निगेटिव आता है तब भी देखते हैं। वही हो गया परिणाम का मूल्यांकन। यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा, ये तो बहुत ही आसान है। तो अब हम आ जाते हैं कि मूल्यांकन के प्रकार के बारे में देखते हैं, मूल्यांकन के कितने प्रकार होते हैं। अब हम देखेंगे मूल्यांकन के टाइप के बारे में, मूल्यांकन के कितने प्रकार होते हैं। सर्वोपरि मूल्यांकन, सविस्तार मूल्यांकन, सापेक्ष मूल्यांकन, निरपेक्ष मूल्यांकन, औपचारिक मूल्यांकन, अनौपचारिक मूल्यांकन, निर्माणात्मक मूल्यांकन और संकल्पनात्मक मूल्यांकन। इतने मूल्यांकन के प्रकार हैं। अब हम जान लेते हैं कि सब जो सर्वोपरि मूल्यांकन है वो क्या होता है, उसमें क्या किया जाता है। सर्वोपरि जो मूल्यांकन है उसमें एक नज़र, एक ही नज़र में देख के उसको उसमें डिसीज़न ले लेना कि हाँ ये ठीक है। मतलब क्या होता है इसमें, अगर कोई प्लान बना है, कोई किस, कोई मैनेजर कोई प्लान बनाया है तो उसको बस सरसरी निगाह में देख के उसका डिसीज़न ले लेता है। एक ही नज़र में या ऊपरी तरीके से देखकर ही उसमें अच्छे से वो एक एक स्टेप को चेक नहीं करता है, बस ऊपरी तरीके से ही देखकर, एक ही नज़र में देखकर उसका डिसीज़न ले लेता है। वो होता है सर्वोपरि मूल्यांकन। सविस्तार मूल्यांकन क्या है, इसमें सूक्ष्म तरीके से विस्तार पूर्वक एक एक स्टेप को देखकर चेक किया जाता है कि ये मूल्यांकन, ये जो हम योजना बनाए, ये प्लान जो बनाए हैं वो सक्सेस होगा कि नहीं। वही होता है सविस्तार मूल्यांकन, मतलब विस्तार पूर्वक या सूक्ष्म तरीके से मूल्यांकन करना। सापेक्ष मूल्यांकन क्या होता है, सापेक्ष मूल्यांकन में तुलना किया जाता है। अब तुलना किसका किया जाता है, तो उद्देश्य और परिणाम का इसमें तुलना किया जाता है। उद्देश्य और परिणाम का, उद्देश्य और परिणाम में उद्देश्य और परिणाम का जो तुलना किया जाता है, इससे क्या मतलब होता है? तो इसमें ये किया जाता है कि जो हम प्लान बनाए हैं, जो हमारा उद्देश्य है, जो हम इतना मेहनत किए, वो कहाँ तक सफल हुआ। मतलब जो हम प्लान बनाए थे, जो हम सोचे थे कि हाँ हम यहाँ तक पहुँच जाएंगे, अगर हम वहाँ तक पहुँच गए तब तो ठीक है। जो हमारा उद्देश्य होता है और जो परिणाम होता है उसके बीच तुलना की जाती है। हमारा उद्देश्य था कि हम नेट को क्वालिफाई कर लें, लेकिन किस मतलब हम उसको क्वालिफाई नहीं कर पाए। अगर कर पाए तो ठीक है, नहीं कर पाए तो उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी। तो क्या होता है, उद्देश्य और परिणाम में तुलना किया जाता है, वही होता है सापेक्ष मूल्यांकन। निरपेक्ष मूल्यांकन क्या होता है, इसमें कोई भी तुलना नहीं की जाती है। जो प्लान बनाए, जो हमारा उद्देश्य है और परिणाम से कोई भी मतलब नहीं है, रिजल्ट जैसा भी आया है ठीक है, अच्छा आया तो भी ठीक, बुरा आया तो भी ठीक है। औपचारिक मूल्यांकन क्या होता है, औपचारिक मूल्यांकन में सारे चीज़ व्यवस्थित होते हैं, सारे चीज़ फिक्स होते हैं। जैसे कि हमारा एग्ज़ाम, हमें कब जाना है, कहाँ जाना है, क्या करना है, किस चीज़ का एग्ज़ाम है, कहाँ सेंटर गया है, ये सब फिक्स होता है ना, वही होता है औपचारिक मूल्यांकन में सारे चीज़ व्यवस्थित होते हैं, पहले से इसमें पता रहता है, इसमें सारी चीज़ें फिक्स होती हैं, वो होता है औपचारिक मूल्यांकन। अनौपचारिक मूल्यांकन क्या होता है, अनौपचारिक मूल्यांकन सेम इसका उल्टा होता है, इसमें कुछ भी फिक्स नहीं रहता, कुछ भी व्यवस्थित नहीं रहता है। निर्माणात्मक मूल्यांकन, निर्माणात्मक मूल्यांकन वो मूल्यांकन होता है जो योजना बनाने के दौरान मूल्यांकन किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि टीचर क्लास में स्टूडेंट को पढ़ा रहा है तो बीच-बीच में क्वेश्चन का पूछना, निर्माण के दौरान ही उसका मूल्यांकन कर लेना कि बच्चे को कहाँ तक समझ में आया है। अगर समझ में आया तब तो मेरे पढ़ाने का तरीका ठीक है, अगर समझ में नहीं आया तो पढ़ाने का तरीका ठीक नहीं होगा, या बच्चों को किस वजह से समझ में नहीं आ रहा है। क्या होता है ये मूल्यांकन क्या होता है, निर्माण के दौरान का मूल्यांकन होता है। इसमें सुधार की बहुत ज़्यादा गुंजाइश रहती है, इसमें प्रॉब्लम होने पर सुधार भी किया जा सकता है। संकल्पनात्मक मूल्यांकन क्या होता है, संकल्पनात्मक मूल्यांकन वह मूल्यांकन होता है जो कि वर्ष के मतलब योजना के पूर्ण होने होने के बाद उसका मूल्यांकन किया जाता है, लास्ट में मूल्यांकन किया जाता है। यह मूल्यांकन वर्ष में एक बार किया जाता है, जो हम उद्देश्य बनाए हैं उसके पूरा होने के बाद मूल्यांकन किया जाता है। फॉर एग्जांपल, जैसे हमारे रिजल्ट, जो हमारा एग्ज़ाम होता है, जो जो ईयरली एग्ज़ाम हमारा होता है वो होता है संकल्पनात्मक मूल्यांकन, वर्ष में एक बार मूल्यांकन करना, इसमें सुधार की कोई भी गुंजाइश नहीं होती है। ये हो गया, इतने हो गए मूल्यांकन के प्रकार, सबको समझ में आ गया होगा अच्छे से। ओके, तो अब आ, हम आ जाते हैं, अभी एक चीज़ और बचा है हमारा इसमें पढ़ने के लिए, स्टेप, आयोजन का स्टेप और home management का क्या स्टेप है, ये बहुत पूछा जाता है। अब इसको हम पढ़ेंगे अच्छे से।
हम देखते हैं आयोजन के मूल्यांकन आयोजन के कितने चरण हैं और गृह प्रबंधन के कितने चरण हैं, कितने स्टेप हैं, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आयोजन के जो चरण हैं उसको ग्रास एवं किंडल ने दिया है। जो आयोजन के चरण हैं यही चरण निर्माण जो हम डिसीज़न लेते हैं, डिसीज़न मेकिंग में भी यही सेम यही चरण दिए गए हैं। इसलिए मैं पहले से बता देती हूँ कि जो आयोजन के चरण हैं वही डिसीज़न मेकिंग के भी चरण हैं। ग्रास एवं किंडल ने इसके चरण दिए हैं। पहले क्या है, पहला क्या है, समस्या को परिभाषित करना, फिर विकल्प को ढूंढना, विकल्पों को उपयोगिता के आधार पर व्यवस्थित करना, सबसे उपयुक्त सर्वश्रेष्ठ विकल्प का चुनाव करना और परिणाम को स्वीकारना। पांच स्टेप हैं, पांच चरण हैं आयोजन के। आयोजन के चरण किसने दिया है? ग्रास एवं किंडल ने दिया है। जो आयोजन का चरण है वही डिसीजन मेकिंग का भी चरण है, वही स्टेप है। तो समस्या को परिभाषित करना, इससे क्या मतलब होता है, इसको हम समझ लेते हैं। समस्या को परिभाषित करने का मतलब होता है समस्या को सामने रखना। पहले समस्या को डिफाइन करना कि हमारे पास प्रॉब्लम क्या है। मान लो कि किसी बच्चे को, किसी बच्चे का एडमिशन करवाना है, ये हमारी समस्या होगी। अब ये समस्या तो हमें मिल गई, अब हम इसमें विकल्प, ये समस्या को परिभाषित करना, तो ये हमारी समस्या हो गई कि हमें बच्चे का एडमिशन करवाना है। अब विकल्प को ढूंढना, विकल्प का ढूंढने का क्या मतलब होता है कि हमारे आसपास पड़ोस में जितने भी स्कूल होंगे, जितने भी स्कूल हैं हम उसमें जाते हैं, जो जितने भी स्कूल हैं हमारे पास पड़ोस में, वो क्या हो गए, हमारे विकल्प हो गए। स्कूल विकल्प हो गए। समस्या क्या होगी, बच्चे को पढ़ाना है। अब क्या होगी, विकल्पों की उपयोगिता के आधार पर व्यवस्थित करना। अब जो विकल्प उपयोगी हैं उस आधार पर उसको व्यवस्थित करने से क्या मतलब है। मान लो कि हमने ये सोचा है कि हम अपने बच्चे को इंग्लिश मीडियम में पढ़ाएंगे और उस स्कूल की जो फ़ीस हो हमारे बजट के हिसाब से हो, हमारे घर के सबसे पास में हो, आने जाने की अच्छी सुविधा हो, अच्छी पढ़ाई होती हो वहाँ पे, तो उसमें उसे विकल्पों के आधार पर उसको स्टेप बाय स्टेप व्यवस्थित करेंगे। जितने भी स्कूल हैं उसकी जो क्वालिटीज़ हैं उसको उसी अनुसार से हम व्यवस्थित करेंगे। उसके बाद का क्या स्टेप है, उपयुक्त विकल्प का चुनाव करना। फिर जो उसमें से सबसे सही विकल्प होगा, जितने हम जो सोचे हैं हमारे हिसाब से जो स्कूल होगा उसी स्कूल को हम चुनेंगे। इसमें क्या हो गया, ये क्या हो गया, उपयुक्त विकल्प का चुनाव हो गया। जो सबसे बेस्ट होगा हमारे लिए हम उसको चुन लेंगे। ये क्या हो गया, उपयुक्त विकल्प का चुनाव हो गया। फिर परिणाम को स्वीकारना, उसके बाद जो परिणाम आएगा, जो भी परिणाम हम डिसीजन लेंगे उसको हम स्वीकार लेंगे। ये हो गया आयोजन का स्टेप। आयोजन के कितने चरण हो गए, ये हो गया आयोजन का स्टेप। तो समस्या को परिभाषित करना, विकल्प को ढूंढना, विकल्प को उपयोगिता के आधार पर व्यवस्थित करना, सबसे अच्छे सर्वश्रेष्ठ विकल्प का चुनाव करना, परिणाम को स्वीकारना, इतने स्टेप हैं आयोजन के।
स्टेप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और स्टेप पूछा भी जाता है। फिर आएंगे हम गृह प्रबंधन के कितने चरण होते हैं, गृह प्रबंधन के स्टेप के बारे में हम बात करेंगे। तो इसका क्या स्टेप है? आयोजन, संगठन, नियंत्रण, बल देना, निरीक्षण, समायोजन और मूल्यांकन। ये सात स्टेप हो गए गृह प्रबंधन के और पांच स्टेप हो गए आयोजन के। आयोजन के स्टेप ग्रास एंड किंडल ने दिया है। सो आई होप कि आप लोगों को क्लास बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो अब मिलते हैं अगले क्लास में। अगला हमारा क्लास होने वाला है मोटिवेशन फैक्टर, जो गृह प्रबंधन के उत्प्रेरक तत्व, मूल्य, लक्ष्य और स्तर के बारे में हम पढ़ेंगे अगले क्लास में। So thank you guys.